स्टाव प्लस की मशूर अबिनेता हर्षच चोपडा शो ये रिष्टा क्या कहलाता है मैं करिश्मा सावंथ के साथ थोड़ा बहुत स्क्रीन शेयर करके करिश्मा सावंथ को बहुत जादा फेमस कर चुके हैं जी हां हर्षच चोपडा की वज़ा से ही वो फेमस हुई है पर कैसे किस तरह से उन अबिनेत्रियों को मिस्टर चोपडा ने फेमस किया है चलिए जानते हैं इस वीडियो के जरिए अबिनेता हर्षच चोपडा के साथ सबसे जादा लाइम लाइट में रही है श्रिती जा जो सौभा की वती भवा सीरियल में इनके साथ नजर आई थी और खबरें तो ये भी थी कि हर्षच की शृती कुछ टाइम तक गर्ल फेंड भी रही थी जिसकी वज़ा से ने बहुत ज़्यादा नेम फेम और स्टारडम हासल भी हुआ हर्षच काफी नामी गिरामी अभी नेता हैं जिसके साथ थोड़ी समय के लिए ही सही पर शृती जहाने अपने छोटी परदे पर अपना अच्छा खासा नाम बना लिया था साथ ही ये दोनों हाम उम्र थे दोनों की बीच का इंटेंस लब भी दर्शकों को काफी जाद एकसाइट कर गया था जिस वज़ा से बेपना सीरियल में हर्षच की वज़ा से जैनिफर विंगेट खूब प्रचलित हुई थी तेरे लिए सीरियल में अनुपरिया कपूर ने हर्षच चोपड़ा के साथ पहली बार टीवी पर एंट्री मार कर अपने आपको टीवी इंडस्टी में थोड़ा फेमस कर लिया था जिहां सीरियल में इन्होंने तानी और अनिरुद बनकर जो जल्वा विखे रहा था वो आज भी दर्शकों को याद है या बले ही टीवी पर दोबारा न दिखाई दी हो पर ये अभी भी तानी के गिरदार से लोगों के दिलों में घर करके बैठी हुई है आज कर हर कोई अभी मन्य और अक्षरा की जोड़ी को होग पसंद कर रहा है और ये रिष्टा क्या कहलाता है सीरियल में प्रडाली हर्शत के साथ ऑन स्क्रीन बॉंडिंग के लिए और दमदार केमिस्ट्री के लिए दर्शकों के बीच में बहुत ज़ादा पॉपिलरिटी बटूर रही है जिन्होंने कई अभी नेताओं के साथ काम किया लेकिन हर्शत के स्टार्डम की वज़ा से इनकी भी फैन फॉलोइंग हर रोज बढ़ती रहती है क्योंकि दर्शक हर्शत के साथ उनकी जोड़ी को सबसे ज़ादा पसंद कर रहे हैं तो दोस्तों कौन सी एक